दिवियन को कशिश की इस हरकत पे काफी ज़दा हसी आई है और बोला बताओ भाई इसको कोई तो कुछ बताओ तो मैं आप लोगों को बताती हूँ घर के अंदर की लीटस वाली गॉसिप तो गॉसिप सुनने के बाद आप लोग मुझे कमेंड बॉक्स में बताईए जरूर कि आप लोगों को नए वाइल कार्ड जो आई हैं घर के अंदर कैसे लग रही है है हलागी वाइल कार्ड घर के आए हैं तो उन्होंने अपनी अलग अलग चीजें वो करनी शुरू कर दी है जिसके उपर जो है उनके बारे में बाते तो हो ही रही है क्योंकि वो थोड़ा दिमाग लेके आए हैं उन लोगों को टार्गेट कर रही हैं जो लोग पहलе ही काफिश दाचर्चा में हैं घर के ब बोला कि भई धाई एपिसोड जो है वो देखके आई है आते ही जो है कशिश ने ये बात बोली मैं धाई एपिसोड बस देखके आई हूँ उससे जादा और कुछ नहीं तो कशिश ने धाई एपिसोड देखे ते ही जो है पूरे घरवालों के बारे में जो है सब चीजे जज कि कॉन कैसा है। कॉन कैसा नहीं है। जिस चीज़ से ईशा जो है। कोई बात नहीं लोगों को बताएंगे और तो और ये लोग ये भी बात कर रहे हैं कि भ crush अब भी तक इस घर में जितने भी लोग थे उन्हों ने कभी भी अपने social media के बारे में कोई भी बात ने कि इन लोगों ने आते हमें इतने like मिलते हैं हमारे इतने follower हैं ये है वो है तो जो है इसे हरकस से काफे जदा हसने लगे और बोड़े अच्छा फिर वो आलू तक ही देखे है यह चार आलू तक उसके बाद उसको पता ही नहीं है भाई उसको बताओ कोई तो उसको बताओ तो विविन को भी पता चल चुका है कि भाई बड़ी उंगली बाज यह औरत है जो कि घर के अंदर आई और सच में यह उंगली बाज ही है काफे सदा उंगली कर रही है सब लोगों को उंगली कर रही है आ रही है जदा इशा को उंगली कर रही है तो क्या होता है न जो लड़ करकि किस तरीके से बात करूंगी क्योंकि मेरा तो class है और इसका तो class है नहीं इसने तो नीचे गर जाना नीचे गर के बात करनी है तो इशा जो है वो काफे जा confused हुई हुई है हाला कि कशिश ने आके जो है इशा को थोड़ा सा confused तो definitely कर दिया है पर इतने भी मुश्किल ये वाइल करड है नहीं जो इनके लिए इतनी जदा मुश्किले खड़ी कर सकते हैं क्या आप लोगों को लगता है बताईए जरूर आप लोगों को इनके बारे में क्या लगता है और विविन का भाई ये बात जो उन्होंने बोली एक के उपर वो आप लोगों को कैसी लगी इसी के साथ ने लेती हूं जाज़त नमस्कार